ये हमारा सेकंड ड्यूल वाला जो अभी इससे पहले आपने देखा था, वो हमारा जो मोनो मोनो एम्पलीफायर के लिए है। बट काफ़ी लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है कि सर हमारा जो एम्पलीफायर है वो तो ड्यूल चैनल है तो दो हमें दो बोर्ड लेने पड़ेंगे ऐसे तो हमें कॉस्टली पड़ेगा। तो ये उन्हीं के लिए है जिनको सिंगल बोर्ड चलाना है और सिर्फ़ उनको सिर्फ़ अपना स्पीकर प्रोटेक्ट करना है तो ये बोर्ड उनके लिए है। और यहाँ पे यहाँ पे अभी कनेक्टर थे नहीं तो जो स्क्रू वाले कनेक्टर होते हैं वो यहाँ पे लगेंगे, स्क्रू वाले इधर भी दो लगेंगे और इधर भी लगेंगे। स्क्रू वाले कनेक्टर लगेंगे इसमें, क्योंकि सोल्डिंग का काम हम चाहते नहीं कि आपको सोल्डिंग करनी पड़े। तो यहाँ पे स्क्रू वाला मिलेगा। स्क्रू से क्या होता है, अगर आपका सोल्डिंग तो कई बार अच्छे से टच नहीं होती, कई बार छूट जाती तो बट यहाँ से आप नट से टाइट कर सकते हो। कभी कोई प्रॉब्लम्स आ गई, मान लो आपके मैन एम्पलीफायर बोर्ड में आ गए तो आपको डीसोल्ड करना पड़ेगा, नहीं, आपको सिर्फ नट हटाने हैं, नट खोलना है और आपका बोर्ड डिसेंबल हो जाएगा। जो भी आपका बोर्ड ये ख़राब हो या आपका बोर्ड ख़राब हो तो आपका इजीली विदाउट सोल्डिंग काम चल जाता है। कि कई, कई बहुत सारे लोगों के पास तो सोल्डिंग मशीन नहीं होती, जो मतलब थोड़ा इंटरेस्टिंग होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में, उनको नहीं, तो उनके पास किसी के पास कई बार इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन नहीं होती या ख़राब हो जाती है तो आयरन मशीन, तो तो ये आप अपना सोल्डिंग आयरन मशीन ख़राब हो जाती है तो इसमें स्क्रू होते हैं तो उसमें सोल्डिंग करने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये ड्यूल है, आप जैसे देखोगे यहाँ पे एन चैनल है, यहाँ पे राइट चैनल है, ये आउटपुट है और इधर आपको एल चैनल और आर चैनल का इनपुट करना है। यहाँ पे आपको जीरो बारह वोल्ट एसी सप्लाई देना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे एक एलईडी, जैसे आप पावर दोगे तो ये एलईडी ग्लो हो जाएगी। तो इसका भी मैं आपको चला के दिखा दूंगा, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इसकी भी जो क्वालिटी थी पहले जो था, जो भी दूसरे सेलर्स इसको बेच रहे थे, तो मैंने भी ट्राई किया, मैंने अपने एम्पलीफायर पे वर्क किया। तो कई बार क्या होता है ना, ट्रिप मार जा रही है, वोल्टेज है नहीं, डीसी जो आपका स्पीकर आउटपुट है उसमें डीसी है ही नहीं, उसमें जो डीसी वोल्टेज है मान के चलो 0.4 है, 0.5 है, वो ना के बराबर होता है, उतने से कुछ नहीं होता। ये उतने पे चलता था, उसके बाद ये 0.7 या 0.8 के पास जाता था डीसी वोल्टेज और स्पीकर आउटपुट में कट मार जा रहा है। तो उससे क्या 0.8 तो कुछ भी नहीं होता, आपका स्पीकर भी नहीं जलेगा उससे। तो इतनी कम पावर डीसी और उस पर भी ये सेंसिटिव इतना है कि उसको भी वो डिटेक्ट कर लेता है। हमें इतना सेंसिटिव नहीं चाहिए होता कि आपका बोर्ड 0.8 वोल्ट पे भी आपका कट मार जाए। तो उसका सेंसिटिव हमने इसका भी तीन से चार वोल्ट कर दिया है। जब आपका एम्पलीफायर में बहुत ज़्यादा डीसी आने लगेगा और आपका जो स्पीकर के अंदर जो कोयल होती है वो हीट होना स्टार्ट करेगी उस, और ये तुरंत ही कटअप मार जाता है। ये नहीं आपका वन वोल्ट में जीरो पॉइंट एट में भी ट्रिप मार जा रहा है तो फिर क्या फ़ायदा स्पीकर प्रोटेक्शन किट का। आपका बीच बीच में म्यूजिक डिस्टर्ब हो रहे हैं, बंद हो जाता है फिर चलता है, बंद होता है चलता है, तो नहीं, कम से कम आप, आपका जो वोल्टेज है वो दो से भी ऊपर जाता है, तीन जाता है तो ट्रिप मारे तो समझ में आता है। तो इसका भी जो प्रॉब्लम था, रेजिस्टेंस की वैल्यू हमने उसकी सेंसिटिविटी को ज़्यादा कर दिया ताकि आपका म्यूज़िक चलता रहे और जब वो ज़्यादा वोल्टेज डीसी आउटसाइड निकाले तो ही वो कट मारे, मतलब बीच में zero point eight, zero point nine पे कट मार जाना वो नहीं मारेगा, वो चार वोल्ट पे ही मारेगा। तो जिसको भी बाई करना है ड्यूल स्पीक का, ये मतलब अपना ड्यूल चैनल के लिए है, जो भी अपना ड्यूल चैनल बनाते हैं ये उसके लिए है। तो जिसको भी चाहिए ये भी मीशो, फ्लिपकार्ट, शोप, सोपी, सोपसी पे भी ये अवेलेबल है। आ, और वहाँ पे भी आपको डायरेक्ट भी बाय करना चाहिए तो हमसे डायरेक्ट भी बाय कर सकते हैं। बाकी इसमें भी जो अभी जो यहाँ पे स्क्रू है वो नहीं है, बट जब भी आप ऑर्डर करोगे तो आप में यहाँ पे आपको कनेक्टर मिलेंगे स्क्रू वाले।